दोस्तों आईफोन का एक नया सीरीज आया है, आईफोन 14, iPhone 14 Pro Max, जिसमें एक नया स्टाइल आया है, एक नया इफेक्ट आया है, डायनेमिक स्टाइल, जिसमें आपको ऊपर एक पॉपअप मिलेगा। पॉपअप में आपको सारी चीज़ें, नोटिफिकेशन, कॉल, सब कुछ आपको वहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, काफ़ी कमाल का लगता है। इवन आप म्यूजिक, कॉल, मतलब सारी चीज़ें वहाँ पर आप देख सकते हैं, जो दिखने में काफ़ी ज़्यादा ऑसम लगता है, काफ़ी कमाल का लगता है। सो आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आप अपने किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में, हाँ भाई किसी भी एंड्रॉयड फ़ोन में वैसा डायनेमिक फीचर कैसे ऐड करेंगे। सेम टू सेम आपको भी सारी चीज़ें वहीं पर शो करने वाली हैं। सो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर देना। आपका एक लाइक हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। सो वीडियो को लाइक कर देना और आप इस वीडियो को शेयर भी कर देना। आप अपने व्हाट्सअप, Facebook जहाँ पर भी शेयर करना चाहते हैं शेयर ज़रूर करना, ताकि जो भी आपके फ्रेंड है वह भी आईफोन के जो नया इफेक्ट आया है डायनेमिक वाला उसका थोड़ा सा मज़ा ले पाएँ। और आप चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को ऑल पर सेट कर देना। और आपको कमेंट सेक्शन में आना है, यहाँ पर एक प्यारा सा कमेंट करना है और आपको यह भी बताना है आपके पास कौन सा फ़ोन है। फ़िलहाल मेरे पास वन प्लस एटी है, तो आपके पास कौन सा फ़ोन है कमेंट करके ज़रूर बताना। तो चलो मैं भी कमेंट कर देता हूँ वन प्लस एटी, ओके। तो आपको भी इस तरह से कमेंट कर देना है। तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा। चलिए हम एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेते हैं। तो एप्लीकेशन का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आपको एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है। तो जैसे आप एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, एप्लीकेशन का जो इंटरफेस है कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब आपको यहाँ से अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद में आपको यहाँ से ऊपर मैं आपको दिखा देता हूँ बैक करके, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर वन बाई थ्री लिखा हुआ है। तो आपको यहाँ पर परमिशन दे देना है। तो चलिए हम परमिशन दे देते हैं। एप्लीकेशन आपको सर्च करना है, ई डी जी ई मास्क करके है। तो आपको एप्लीकेशन सर्च करने के बाद में इसे परमिशन दे देना है, ठीक है। सो आप देख सकते हैं कि हमने परमिशन दे दिया है, ओके। अब यहाँ पर एक और परमिशन है, ओके। तो हमने सारा परमिशन दे दिया। जैसे आप सारा परमिशन दे देंगे ये एप्लीकेशन काम करना स्टार्ट कर देगी। अब दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाएगा, इफेक्ट में मैसेज का और प्लस इफेक्ट का। लेकिन उससे पहले आपको नीचे यहाँ पर ब्लॉक डबल नोटिफिकेशन, तो आपको यहाँ से इसे तीनों ऑप्शन को ऑन कर देना है, ठीक है। अगर आप ऑन नहीं करेंगे तो आपको डबल नोटिफिकेशन मिलेगा, फिर आप परेशान हो जाएंगे। तो यहाँ से हम इसे ऑन कर देते हैं। आपको इसको, इसको तीनों को ऑन कर देना है, ठीक है। अगर तीसरा ऑप्शन ऑन नहीं होता है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको सबसे पहले इसे ऑन कर देना है। अगर आप ऑन नहीं करेंगे तो आपका डबल नोटिफिकेशन आएगा, यानी जो हम आईफोन वाला सेट कर रहे हैं वह भी आएगा और दूसरा भी आएगा, तो मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। अब हम इफेक्ट वाले ऑप्शन में मैसेज पर क्लिक करते हैं। तो जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको एक ऐड देखने को मिलेगा। ऐड आपको कट कर देना है। ऐड कट करने के बाद में अब आप देख सकते हैं कि यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, बहुत सारे इफेक्ट मिल जाएंगे मैसेज के, ठीक है। तो हमको ऑन करना है सैमसंग मैसेज स्टाइल।
यहाँ से हम इसे ऑन करते हैं। सो आप देख सकते हैं कि जैसे हमने ऑन किया, यहाँ पर ऊपर एक पॉपअप सा आ गया है सैमसंग की तरह। ओके, आप देख सकते हैं। तो मेरी बहन का मैसेज आया, आप देख सकते हैं ऊपर आ गया है। मैं आपको दोबारा ऑफ करके दिखा देता हूँ, आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ और सेटिंग करना है। सेटिंग करने के लिए आपको उसके बगल में आपको एक ऑप्शन मिलेगा, मैसेज स्टाइल के बगल में तीन एरो मिलेगा, तो आपको यहाँ पर क्लिक करके इसको एडिट करना है, ठीक है। तो सबसे पहली बात, अगर आप कलर चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप कलर चेंज कर सकते हैं, लेकिन मैं वाइट ही रहने देता हूँ। बाकी आप यहाँ से बैकग्राउंड का कलर ले सकते हैं, फिलहाल मैं वाइट रहने देता हूँ। आप यहाँ से टेक्स्ट का कलर ले सकते हैं, मैसेज का, तो वह भी आप ले सकते हैं। शोइंग टू लाइन, तो ये अगर आप इसको ऑन करते हैं तो सबसे पहले ऊपर नाम आएगा बंदे का, उसके बाद में नीचे मैसेज आएगा, तो यह काफ़ी मस्त है। बाकी यहाँ पर एक और बॉटम का ऑप्शन है, अगर आप इसे ऑन कर देंगे तो यह नीचे आ जाएगा, तो हमको नीचे नहीं ऊपर चाहिए सैमसंग की तरह। बाकी यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन आप देख सकते हैं। ओवरले ऑन लॉक स्क्रीन, तो इसे आपको ऑन रखना है। बाकी ड्यूरेशन आपको पाँच सेकेंड दस सेकेंड कितना चाहिए आप यहाँ से बढ़ा सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पर साइज़ आपको मिल जाएगी, साइज़ कितनी रहनी चाहिए आप देख सकते हैं, साइज़ काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया, तो छोटा सा पॉपअप में काफ़ी अच्छा लगता है, आप देख सकते हैं। ओके, यह सही है। बाकी यहाँ पर एक नीचे ऑप्शन मिल जाएगा, तो जैसे हम इसे ऑन करते हैं आप देख सकते हैं हम इसे अपने हिसाब से ऊपर नीचे एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं काफ़ी नीचे आ गया, काफ़ी ऊपर आ गया। तो अगर आपको लगता है काफ़ी ऊपर है तो यहाँ से आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। यह मुझे अच्छा लग रहा है, तो यहाँ पर माइनस ट्वेंटी सेवन मैंने कर दिया, तो मेरा यह सेटिंग तो कंप्लीट हो गया। आप अपने हिसाब से कर लेना, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। तो हम थोड़ा सा बैक आते हैं। बैक आने के बाद में मैं आपको एक और फीचर बता देता हूँ इसका, जो काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। इफेक्ट, मैसेज के नीचे आपको मिल जाएगा इफेक्ट। तो जैसे हम इफेक्ट पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर भाई ऐड आएगा, तो आपको ऐड कट कर देना है। तो हमने ऐड कट कर दिया। अब यहाँ पर आपको कई सारे, मतलब कई सारे इफेक्ट कमाल कमाल के मिल जाएंगे। जैसे अगर मैं पहले वाले इफेक्ट को ऑन करता हूँ तो आप देख सकते हैं बीच में एक रोल रोल सा आ चुका है, गोल गोल सा। तो एक्चुअली अगर बीच में आपका कैमरा है तो आप इसे अपने हिसाब से सेट कर सकते हैं, ठीक है। यानी लेफ्ट में कैमरा है, बीच में कैमरा है, राइट में कैमरा है, तो आप इसे अपने हिसाब से वहाँ पर सेट कर सकते हैं। कैमरे के राउंड राउंड में लाइट जलेगी, जो काफ़ी ज़्यादा कमाल का लगता है। तो हम इसे ऑफ कर देते हैं। बाकी यहाँ पर एक ईडीजी लाइट का आप देख सकते हैं, यह भी काफ़ी ज़्यादा मस्त है, लेकिन इससे ज़्यादा इसके नीचे वाला ईडीजी लाइट वेब, अगर हम इसे ऑन कर देते हैं आप देख सकते हैं काफ़ी कमाल का लग रहा है, ठीक है। बाकी आप म्यूजिक में भी इसे ऑन कर सकते हैं, म्यूजिक के लिए दूसरा आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा एप्लीकेशन, तो हम इस चीज़ को छोड़ते हैं, ओके। बाकी यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग है, आप इस सेटिंग को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेना जैसा आपको करना है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
जो भी हमने वेब वाला सेटिंग किया, आप यहाँ से इसके कलर को चेंज कर सकते हैं। साइड में ओनली ग्लो करना चाहिए, क्या करना चाहिए आप देख सकते हैं ग्लो कर रहा है, ऊपर ग्लो नहीं कर रहा है, अब ऊपर ग्लो कर रहा है। तो आप अपने हिसाब से इसे सेट कर सकते हैं, ठीक है। ड्यूरेशन कितना रखना है, ओ भाई आप देख सकते हैं काफ़ी कमाल का लग रहा है। तो अब मेरे फ़ोन में अगर कोई भी मैसेज आएगा तो ऊपर नोटिफिकेशन में शो करेगा। चलिए मैं आपको एक मैसेज करके दिखा देता हूँ। ओके, सो आप देख सकते हैं मैसेज मेरा ऊपर पॉपअप में आ रहा है, आप देख सकते हैं आईफोन की तरह। जैसे अगर मैं हाई लिखा, मैं कुछ और लिखता हूँ, हेलो भाई कैसे हो। आप ध्यान देना ऊपर मेरा नाम आएगा, आप देख सकते हैं ऊपर मेरा नाम आ रहा है और नीचे मैसेज आ रहा है। तो काफ़ी कमाल का लग रहा है। और जो हमने लाइट सेट करी थी वह लाइट भी जल रही है। तो दोस्तों काफ़ी कमाल का ट्रिक है, काफ़ी कमाल की एप्लीकेशन, अगर आप ट्राई करना चाहते हैं सो आप कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि यह छोटी सी video pasand आई होगी। video pasand आती तो प्लीज़ video को लाइक करना, Share करना, चैनल को Subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट video में।